हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में बात होने वाली है ऐसे टॉपिक के बारे में जो कि अगर आप इस चैनल को रेगुलरली फॉलो करते हो तो ऑलरेडी मैंने दो से तीन वीडियोस इसी टॉपिक के ऊपर आपको बनाकर बताए थे कि आज नहीं तो कल इस प्रकार की खबर हम लोग को ऑफिशियली भी आते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। तो सबसे पहले मेन मुद्दे की बात, क्या खबर ऑफिशियली आ गई है? नहीं नहीं, ऑफिशियली आई नहीं है, बट येस जैसे जैसे हम लोग जुलाई के करीब यहाँ पे पहुँचेंगे तो इस प्रकार की खबरें हम लोग को ज़रूर देखने को मिलेगी। एंड इससे रिलेटेड आप सभी लोगों को पता ही है, देखिए जो ऑफिशियल खबर होते हैं उससे पहले क्या आ जाता है दोस्तों, रिपोर्ट के जरिए खबरें आती है, आपको पता ही है। एंड देखा गया तो आप चाहो तो इसको रिपोर्ट के जरिए भी बोल सकते हो, अनऑफिशियल खबर भी बोल सकते हो, बट येस इसकी जो होने की संभावना है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोबेबिलिटी, येस ये जो खबर है वो लगभग 90% के आसपास देखने को मिल रही है। तो जस्ट फॉर्मेलिटी बाकी है, आप चाहो तो ऐसा भी बोल सकते हो, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे सीखने को मिलने वाली है। तो चलिए सबसे पहले तो बॉस मैं डिस्क्लेमर के साथ यहाँ पे शुरुआत करना चाहूँगा कि दो डिस्क्लेमर देना चाहूँगा। सबसे पहले कि ये एजुकेशनल पर्पस के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ, सिर्फ वीडियो देखकर आधा अधूरा चीज़ें सुनकर कोई ब्लाइंडली डिसीजन मत ले लेना, ठीक है। एंड सेकंड डिस्क्लेमर है कि येस ये कंपनी मेरे पोर्टफोलियो में भी है, तो ये पॉइंट आप लोगों को पता होना चाहिए। तो सबसे पहले दोस्तों अगर देखा गया तो POSITIONAL TRADING, यस तो आप सभी लोगों को पता ही है कि POSITIONAL हर किसी का अपना अपना सेटअप होता है, हर किसी का अपनी अपनी स्टाइल होती है। जैसे मैं क्रिकेट का हमेशा एग्जांपल आपको देता हूँ, हर एक बैट्समैन का अपना एक फेवरेट स्टॉक, अ, मतलब एक स्टाइल का शॉट होता है। तो वैसे अगर हम लोग बात करें तो POSITIONAL TRADING से रिलेटेड भी आपको अलग-अलग टेक्निक्स हर किसी के देखने को मिल जाते हैं। तो वैसा ही एक मेरा भी टेक्निक है जिसको मैंने आप लोगों को सिखा के रखा हुआ है, SMKC PT करके, PT मतलब यही POSITIONAL TRADING करके, ठीक है। तो इसके ऊपर ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, STOCK MARKETCLASSES करके एक चैनल है, ठीक है, तो उसके ऊपर विजिट कर लेना, या फिर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो की लिंक दे दूंगा कि वो POSITIONAL TRADING हम लोगों ने कैसी करनी चाहिए करके। तो दोस्तों ये जो PT करने का जो दोस्तों मौका है, हाल ही में हम लोगों ने मैं एक वीडियो भी बनाया था, मैंने किससे रिलेटेड, डीमार्ट से रिलेटेड मैंने वीडियो बनाया था, जहाँ पे मैंने आपको दिखाया कि कैसे साढ़े बारह परसेंट के आसपास के रिटर्न जनरेट किए। टाइम लग गया, बहुत ज़्यादा टाइम लग गया, बट फिर भी कैसे सेफली रिटर्न्स बन जाते हैं अगर आप पेशेंस रखो तो। सो, वैसे ही अगर आपको कोई और चीज़ अगर ट्राई करनी है तो आप चाहो तो इस कंपनी को चाहो तो ट्राई कर सकते हो, वो है L N T Infotech Mindtree. So बहुत सारे लोग ये पूछेंगे कि LTIM Mindtree के बारे में वाई अभी आप इसके बारे में यहाँ पे क्यों बात कर रहे हो। तो जैसे कि आप लोगों को पता ही है दोस्तों कि H D F C bank and H D F C limited इन दोनों का मर्जर से रिलेटेड दोस्तों टाइम अभी करीब आते हुए देखने को मिला। टाइम मतलब क्या कि चीज़ें तो कब से चल रही है, यस मैं कंप्लीशन की बात कर रहा हूँ दोस्तों। एंड फिलहाल आप देख सकते हो आज ही के दिन एक खबर सामने आ गई कि इन दोनों का जो मर्जर है वो हम लोग को एक जुलाई से इफेक्टिव होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, मतलब एक जुलाई तक ये मर्जर कंप्लीट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो डेफिनेटली ये अगर मर्जर हो जाता है, जो कि आज नहीं तो कल होने वाला था, बट यस प्रोसेस बहुत लंबा होता है, तो इससे होगा क्या दोस्तों, तो इन मर्जर के चलते आप सभी लोगों को पता ही है कि एक कंपनी ही जिंदा रहेगी, दूसरी कंपनी डीलिस्ट हो जाएगी, और वो कौन सी है, H D F C limited. Yes H D F C limited को अभी मार्केट को ये कंपनी टाटा बाय बाय बोल देगी और सिर्फ एच डी एफ सी बैंक के ही शेयर्स आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। अभी इससे रिलेटेड स्वैप रेशो भी आप लोगों के साथ मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, आप चाहो तो वो पुराना वीडियो देख सकते हो। अगर आपके पास एच डी एफ सी लिमिटेड के शेयर्स रहेंगे तो उसके बदले आपको एच डी एफ सी बैंक के शेयर मिलेंगे। ठीक है, ये तो पूरा कहानी हम लोग को ऑलरेडी पता है, बट इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? यस, ये जो कंपनी है एच डी एफ सी लिमिटेड, ये निफ्टी फिफ्टी की कंपनी है एंड ऑब्वियसली अगर ये कंपनी यहाँ से हट जाएगी तो किसी दूसरे कंपनी को तो लाना पड़ेगा। आपको याद आया होगा कि हाल ही में मैंने इस प्रकार के वीडियोस बना के रखे हुए थे। तो दोस्तों इसी से रिलेटेड आप यहाँ पे देख सकते हो कि एच डी एफ सी का डी लिस्ट यहाँ पे हो जाएगा, तो उसके बदले हम लोगों को L and T Infotech Mindtree ये निफ्टी फिफ्टी में एंटर किया जा सकता है। ये इसकी पॉसिबिलिटी बताई जा रही है। मैं अगेन कह रहा हूँ ये कोई गारंटी वाली बात नहीं है, बट येस 90% 95% पॉसिबिलिटी यहाँ पे बताई जा रही है। ठीक है, मुझे पता है आप लोगों को डाउट भी आते होंगे कि अगर नहीं हुआ तो फिर क्या होगा करके, सारी चीज़ों को कवर करेंगे स्टेप बाय स्टेप। बट आप देख सकते हो जिस प्रकार की खबरें आ रही है अलग अलग रिपोर्ट के जरिए, जैसे कि नुवामा ने भी ये बात बताई है कि L and T Infotech Mindtree के ही चांसेस ज़्यादा है। एंड अगर ऐसा होता है तो जो प्रिलिमिनरी अगर हम लोग कैलकुलेशन की बात करें तो they are expected 150 million dollar to 160 million dollar approximately, right. मतलब क्या, तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता ही है कि जैसे ही कोई कंपनी इंडेक्स का पार्ट बनती है तो आपको पता है कि म्यूचुअल फंड यहाँ पे इंडेक्स में निवेश करते हैं, ठीक है, बहुत सारे ईटीएफ भी रहते हैं, उनका भी यहाँ पे एक्सपोजर रहता है, बहुत सारे अलग-अलग हम लोगों को, अ, फंड्स देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, इंडेक्स फंड भी रहते हैं, वो भी क्या कर लेते हैं, सिर्फ निफ्टी वाले स्टॉक्स में निवेश करते हैं। सो बाय डिफॉल्ट उनका क्या हो जाएगा, यस एल टी आई माइंडट्री में भी एक्सपोजर यहाँ पे जाना शुरू हो जाएगा। तो इसके चलते वही बताया जा रहा है, अगर इंडियन रुपीज़ की बात करूँ तो 1000 से 1500 करोड़ के आसपास का इनफ्लो हम लोग को एल एन टी इन्फोटेक माइंडट्री में देखने को मिल सकता है, या फिर आप ऐसा भी बोल सकते हो जो निफ्टी फिफ्टी में एंटर होगा उसमें आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल सकता है। ये एक अनुमान यहाँ पे लगाया जा रहा है। एंड अगर ऐसा होगा तो आपको पता ही है कि एक शेयर प्राइस में हम लोग को एक लिटिल बिट तेज़ी तो ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो दोस्तों मुझे ये भी पता है अभी नेक्स्ट बहुत सारे लोगों को यही डाउट सताता होगा कि अगर ये फेल हुआ तो, फेल हुआ तो मतलब ये जो सारी बातें अभी हम लोग बोल ही रहे, कितना भी मैं बोलूँ ये तो संभावनाएं की बातें हो रही है ना, ये थोड़ी ना गारंटी वाली बात है, ये मोहर लग चुकी है कि एल एन टी इन्फोटेक माइंडट्री में ते-, अ, मतलब निफ्टी फिफ्टी का पार्ट बनेगा। ये तो आज के दिन तेज़ी इसी न्यूज़ के चलते ज़रूर देखने को यहाँ पे मिली है। बट ऐसा भी होता है कि अगर ये नहीं हुआ तो बिल्कुल सही आप जो सोच रहे हो इसमें कोई भी गलत बात यहाँ पे नहीं है। एंड इनफैक्ट ऐसा बाजार में इसके पहले भी हो चुका है, हम लोग खुद उसके विटनेस भी हो चुके हैं, इनफैक्ट हम लोग खुद उसके शिकार भी यहाँ पे हो चुके हैं। बट सबसे मेजर चीज़ आपको लॉजिक समझ में आना चाहिए दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों को बताया ये जो S M K C P T, ये जो मेरा जो स्टाइल है वो मैंने हमेशा आप लोगों को कहा है कि मैं POSITIONAL TRADING किसी भी एरे गहरे नत्तू गहरे स्टॉक में करता ही नहीं हूँ, ठीक है। मैं सिर्फ उन्हीं स्टॉक्स में करता हूँ जो मुझे लगता है फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है। एंड जो मेरा सबसे मेजर जो दो गोल्डन रूल है उसमें से सेकेंड रूल कि इन केस अगर हम लोग गलत गए, गलत गए मतलब क्या कि हम लोग एक्सपेक्ट करते कि क्विक रिटर्न्स बने, नहीं बने। अभी जो एग्जाम्पल मैंने हाल ही में ही दिखाया था कौन सा, डीमार्ट का, नहीं बना ना, किधर बना क्विक पैसा, नहीं बना। तो फिर भी हम लोग उसको क्या कर सकते हैं, नीचे जब वो गिरेगा तो उसको डबल क्वांटिटी टू एक्स के हिसाब से बाय करते करते ऐड करते करते जो प्राइस रहेगा हमारा एवरेज प्राइस वो एलटीपी के करीब रखेंगे ताकि कभी जाके वो तेज़ी दिखाएगा तो हमारा पैसा छूट जाएगा। तो ये हम लोगों ने डीमार्ट के शेयर में भी ये चीज़ें देखी थी, मैंने इसके ऊपर वीडियो भी बनाया था, वो वीडियो ज़रूर देख लेना, वो वीडियो देखोगे तो आपका डाउट क्लियर हो जाएगा, लिंक ऊपर आई बटन पे दे रहा हूँ। सो ये चीज़ हम लोगों को समझ में यहाँ पे आनी चाहिए कि जो शेयर हमारे पोर्टफोलियो में अगर आएगा, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो, तो थोड़ी ना कोई एरा गेरा स्टॉक है, ठीक है। तो अगर वो कल अगर नहीं भी हुआ, फेल भी हुआ, मान लीजिए कोई दूसरा स्टॉक को ही एंट्री मिल गया, तो क्या एल एन टी इन्फोटेक, क्या ये माइंडट्री, ये क्या कोई ख़राब कंपनी, क्या कोई घटिया कंपनी, कोई फ्रॉड कंपनी? बिल्कुल भी नहीं। आपको क्या लगता है क्या ये निफ्टी फिफ्टी के चलते क्या इसका धंधा चलता है? आपको ऐसा लगता है कि ये निफ्टी फिफ्टी में ऐड होगा तो ये भागेगा? तो ये बात आपको भी पता है, ये तो जस्ट एक फॉर्मेलिटी यहाँ पे रहेगी, अगर नहीं भी ऐड हुआ तो चल जाएगा यहाँ पे। जैसे कि मैंने इससे रिलेटेड भी एक और एग्जांपल मैं आपको क्रिकेट से साथ ही यहाँ पे देना चाहूँगा। आपको पता है यहाँ पे आईसीसी के भी क्या रहते हैं, इवेंट्स रहते हैं अवार्ड देने से रिलेटेड। तो अभी चलिए मान लेते हैं बैट्स बैट्समैन का अवार्ड यहाँ पे रहेगा, तो चार नॉमिनेशन है, एक है विराट कोहली, एक है जो रूट, एक है विलियमसन और एक है स्टीव स्मिथ, ठीक है। कोई एक ही जीतेगा। मान लीजिए अगर यहाँ पे विराट कोहली के दे जाते हैं तो इसका अर्थ क्या होता है कि बाकी के तीन खराब है करके, या फिर आप मान लीजिए कि स्टीव स्मिथ को मिलता है तो क्या है बाकी के बचे हुए तीन खराब है? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये मैं बताने की कोशिश क्यों कर रहा हूँ दोस्तों कि अगर L N T Infotech Mindtree या फिर और कोई दो तीन स्टॉक्स के नाम भी आ जाते हैं नॉमिनेशन में, तीन चार, उनमें से कोई भी सिलेक्ट हो जाए, ठीक है, बट जो बाकी के सिलेक्ट नहीं होते इसका अर्थ ये नहीं कि वो तबाह हो गए, वो क्रैश हो जाएंगे, वो जीरो हो जाएंगे, वो ज़मीन पे आ जाएंगे, बिल्कुल भी नहीं, वो बेस्ट स्टॉक में ही रहेंगे। एंड इसका एग्जाम्पल हम लोगों ने देखा था इसके पहले भी, कौन सा वाला, पीडीलाइट। पीडीलाइट में भी हम लोगों ने देखा था पाँच साल से तो हम लोग कहानी सुन ही रहे कि पीडीलाइट निफ्टी फिफ्टी का पार्ट बनेगा बनेगा बनेगा, अभी तक तो बना ही नहीं। कितनी बार हम लोगों ने इसमें भी पीटी करने की कोशिश की, अल्टीमेटली क्या रिजल्ट आया पाँच साल में, स्टॉक तो डेढ़ सौ परसेंट भाग रहा है, मतलब लेफ्ट टू राइट ऊपर ही जा रहा है ना, कि क्या ये निफ्टी फिफ्टी में ऐड नहीं हुआ है इसलिए ये स्टॉक नीचे चला गया ऐसा करके, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ हम लोग को समझ में यहाँ पे आनी चाहिए कि हम लोग एग्जैक्टली क्या करने जा रहे हैं। सिमिलर वे इन्फो एज में भी देखने को मिला था कि इन्फो एज भी पार्ट बनेगा निफ्टी फिफ्टी का, बनेगा बनेगा, नहीं बना। पाँच साल में क्या हो रहा है, कितने रिटर्न्स, दो सौ सत्तर परसेंट के रिटर्न है ओवरऑल अगर हम लोग बात करें तो। तो ये चीज़ आपको कंक्लूजन समझ में आनी चाहिए कि ये जो आप सोच रहे हो कि L N T Infotech Mindtree कि इतना बोला जा रहा है कि होगा होगा ऐड होगा, नहीं होता है, तो फिर भी क्या फ़र्क पड़ता है। यही तो मैं बोल रहा हूँ कि आपके पोर्टफोलियो में दमदार स्टॉक यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। आज के दिन जिन लोगों ने यहाँ पे पोजीशन बनाई है तीन परसेंट की तेज़ी देखने को मिली, मतलब क्या इसी न्यूज़ के चलते बनाई होगी कि आने वाले कुछ ही दिनों में ये अनाउंसमेंट हो जाएगा कि शायद से L N T Infotech Mindtree ही इंडेक्स का पार्ट बनेगा करके। बट मान लीजिए अगर ऐसा नहीं होता है तो, तो जिन्होंने ये पोजीशन बनाई है वो डिसअपॉइंट हो जाएंगे और वो निकल जाएंगे, तो वो अल्टीमेटली हुए कौन, वो ट्रेडर लोग हैं, ठीक है। एंड अगर हम लोग देखा गया तो हम कौन है, हम इन्वेस्टर है, हमारे इससे चलते कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। बट फिर भी इन्वेस्टमेंट के साथ साथ अगर आप TRADING करना चाहते हो तो वही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको। यही तो S M K C P T technique है कि आपको ऐसे स्टॉक्स में रहना है जहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट भी करते हो एंड वहाँ पे अगर कभी TRADING का अपॉर्चुनिटी जनरेट होता है तो ट्राई कीजिए। कल अगर फेल हो गए तो होल्ड कीजिए वो स्टॉक को, as simple as that. And जितना वो नीचे जाता है तो टू एक्स का फॉर्मूला लगाकर आप क्या कर सकते हो, उसको एवरेज करके अच्छा खासा अपने ही मतलब जो कंपनी का, अ, करंट मार्केट प्राइस रहेगा उसी के करीब आपको एवरेज प्राइस देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। तो इस प्रकार की चीज़ें करनी पड़ती है, थोड़ा सा समझने के लिए मुश्किल रहता है, बट यही प्रैक्टिकल चीज़ें होती है दोस्तों, थोड़ी ना हवे में कुछ भी बातें यहाँ पे फेंकनी है करके। तो ज़रूर आप इसके बारे में विचार कर सकते हो। बहुत ही स्ट्रॉन्ग बैलेंस शीट है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग पी एन एल है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग मैनेजमेंट है, तो राइट, तो ये विन विन सिचुएशन ही यहाँ पे होता है। तो ये चीज़ हम लोग को समझ में यहाँ पे आनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कल अगर ये स्टॉक चार हज़ार पे आए तो मैं तो बर्बाद हो गया। क्यों बर्बाद हो गए? चार हज़ार पे आए, आपको ये कंपनी अच्छी लगती है इसलिए तो आपने शुरुआत की है, तो आप उसको एवरेज कीजिए। प्रॉब्लम कहाँ पे आता है? यस, हम लोग जाएंगे पूरा का पूरा माल एक ही टाइम पे ठूस देंगे, जाएंगे सीधा लाख रुपया, पाँच लाख रुपया, दस लाख रुपया दो, एक ही टाइम पे वो लगा देंगे और फिर वो नीचे आ जाएगा तीस चालीस परसेंट, तो हमारे हाथ में पैसा ही नहीं बचता है। तो ऐसा मत कीजिए। तो अगर किसी को टेक्निक ट्राई भी करनी थी, कौन सी जो मैंने डीमार्ट में आपको दिखाई थी, आप चाहो तो इसमें एक स्टॉक के साथ स्टार्ट करके देख सकते हो। अगर मान लो कि अगर आपके बाइंग प्राइस के वो अगर दस पंद्रह परसेंट नीचे जाता है, दैट्स इट, फिर टू एक्स के साथ फॉर्मूला लगा दो और, और दो क्वांटिटीज यहाँ पे ऐड कर दीजिए, मतलब डबल कर दीजिए, फिर उसके बाद वापस डबल, जितना भी आपका टोटल क्वांटिटी रहता है। तो ये अगर आप ट्राई करोगे तो आपको मतलब सीखने का भी मौका यहाँ पे मिल सकता है। सो जितना हो सके दोस्तों, मैंने मेरे साइड से चीज़ें बताई एंड जाते जाते वापस डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि सारी चीज़ें मैंने एजुकेशनल पर्पज़ से बताई है, राइट। कोई यहाँ पे ब्लाइंडली रिकमेंडेशन नहीं है, बहुत सारी चीज़ें सीखने के लिए वक्त भी यहाँ पे लगता है। और जिनको ये लग रहा है कि सर थोड़ा कंफ्यूज हो रहा है समझने के लिए, थोड़ा ऊपर ऊपर से जा रहा है, किनके ऊपर ऊपर से जाएगा, जिन्होंने फर्स्ट टाइम इस चैनल को विजिट किया होगा, तो मैं उनको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ दोस्तों कि मैंने लिंक ऊपर आए बटन पे या फिर चलो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिए हैं, उन वीडियोस को अगर आप सीक्वेंस के साथ देखोगे प्रॉपरली डिसिप्लिन के साथ, तो फिर आपको ये चीज़ें समझ में आ जाएगी। और एक बार वो टेक्निक आप सीख गए, बिलीव मी, आपको पैसा यहाँ पे ईजिली आप एफडी से तो आराम से ज़्यादा पैसा यहाँ पे छाप ही लोगे, ठीक है। तो ऐसा मौका हम लोग को वापस एक और बार देखने को मिल रहा है, आप चाहो तो उसका फायदा यहाँ पे उठा सकते हो या फिर इग्नोर कर सकते हो, मर्जी आपकी। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे रोक लगता हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our video, तब तक के लिए बाय बाय।